अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे और मज़े में होंगे। अच्छा मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि अली का स्कूल स्टार्ट हो रहा है तो फाइनली वो टाइम आ गया जब मैं अपने लिए भी कुछ सोच सकती हूँ, क्योंकि पिछले 10-12 साल से ना यही हो रहा था। पहले अमान जब स्कूल जा रहा था तो मैंने सोचा था मैं अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू करूँगी, फिर आयतल आ गई, सिलसिला ऐसे ही चलता रहा और फिर अली आ गया। तो फाइनली अब तीनों बच्चे स्कूल जाएंगे और मेरे पास कोई छः से सात घंटे होंगे जिसमें मैं जो चाहूँ कर सकती हूँ। तो मेरे पास अभी दो ऑप्शंस हैं, एक तो वो जो सब लोग मोस्टली करते हैं कि जो जैसे चल रहा है वैसे ही चलने दूँ और अपनी लाइफ को एंजॉय करूँ। दूसरी ऑप्शन ये है कि मैं वो करूं जो मैं हमेशा से करना चाहती थी, यानी अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करूं। लेकिन अब मसला यह है कि ऐसा बहुत कुछ है जो मैं करना चाहती हूँ। मुझे job करने का भी बहुत शौक था, मैंने कभी की नहीं, तो मैं वो भी एक्सपीरियंस करना चाहती हूँ। और एक्चुअली मुझे ना समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ और क्या ना करूँ। तो let's see कि क्या प्लान बनते हैं आगे के, लेकिन कुछ ना कुछ तो मैं ज़रूर करूँगी। मैंने पिछले व्लॉग में जिक्र किया था तो मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि आप कोई job करने वाली हैं, कोई बिजनेस स्टार्ट कर रही हैं, अपना कोई brand launch कर रही हैं। तो मैंने सोचा आपको बता दूं, अभी ऐसा कुछ सोचा नहीं है, लेकिन प्लान्स बहुत ज़्यादा हैं और इंसान तो बस प्लानिंग ही करता है, बाकी जो भी होना होता है वो तो अल्लाह को पता होता है।
फ़िलहाल तो स्कूल जाने की तैयारी हो रही है, जो कि बच्चे तो इंजॉय कर ही रहे हैं, साथ में मैं भी इंजॉय कर रही हूँ। तो स्कूल सप्लाई वगैरह हमने सब पहले ही ले ली थी। अभी बच्चों के स्कूल बैग, लंच किट्स और वाटर बॉटल्स वगैरह ये सब चीज़ें लेने के लिए हम गए थे। ये ना वैसे स्कूल जाने का बेस्ट पार्ट होता है। मुझे याद है बचपन में मैं भी जब न्यू क्लास में जाती थी तो एक्साइटमेंट ही और होती थी कि new school bag, new uniform, new shoes और इवन के सॉक्स भी न्यू होती थी। और एक बार मुझे याद है जब मैं थर्ड या फोर्थ ग्रेड में थी I guess, तो स्कूल रीओपन हुए और मेरा फ़र्स्ट डे था स्कूल में, तो आ, मेरे पास न्यू सॉक्स नहीं थी और मैं बहुत अपसेट थी। तो फिर मेरी अम्मी ने मुझे समझाया कि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते और वो स्कूल भी नहीं जा सकते, तो आप तो शुक्र अदा करो कि आपके पास इतना कुछ है। और ये बात मुझे अभी भी याद है, इसलिए मैं कहती हूँ कि बच्चों को इस तरह की बातें ज़रूर बताया करें, उन्हें रियलाइज़ हो कि उनके पास जो कुछ है वो अल्लाह ने दिया है और वो शुक्रगुजार हों उसके। खैर यहाँ पे अब हम शॉपिंग करके वापस आ गए थे और इस बार मैंने भी एक वाटर बॉटल लिया, आपको दिखाती हूँ अभी, क्योंकि पानी ऐसे ज़्यादा पिया नहीं जाता, तो वाटर बॉटल साथ होना तो आप थोड़ी थोड़ी देर के बाद पीते रहते हैं और आपका वाटर इंटेक ज़्यादा हो जाता है। ये ग्रे वाली बॉटल अमान की है, पिंक वाली आयतल की है, ब्लू अली ने ली है और ये जो क्लियर बॉटल है ना ये मैंने अपने लिए लिया है और I think इसमें दो से तीन ग्लास पानी आ जाएंगे तो काफ़ी है मेरे लिए। तो सभी चीज़ें बच्चों की कंप्लीट हो गई हैं स्कूल की, बस लंच बॉक्सेस रह गए हैं, तो वो मैं इंशाल्लाह टीजे मैक्स से लूँगी क्योंकि वहाँ के लंच बॉक्सेस काफ़ी अच्छे होते हैं, उसमें पोर्शंस होते हैं तो आप काफ़ी वैरायटी दे सकते हैं लंच में।
अभी तो ये समझ नहीं आ रही कि ये सब चीज़ें रखें तो कहाँ रखें, क्योंकि स्कूल सप्लाईज़ भी इतनी ज़्यादा थी, मैंने कुछ बेड के नीचे रखी, कुछ क्लोजेट में रखी और यहाँ पे मैंने बेड शीट्स और इस तरह की चीज़ें रखी होती हैं तो एक शेल्फ़ मैंने ख़ाली किया, उसमें बच्चों के मैंने जैकेट्स वगैरह रखी हुई थी, तो वो सब निकाली, मैंने कहा डोनेट कर देती हूँ, बहुत अरसा हो गया रखे हुए। और वहाँ पे भी मैंने स्कूल बैग्स और सभी चीज़ें रख दी थी। ये बच्चों की काफ़ी पुरानी जैकेट्स हैं, पहले तो मैं साथ साथ ही डोनेट कर देती थी, लेकिन अभी कोविड जब से आया ना उसके बाद से सिस्टम ही चेंज हो गया सारा, तो मेरा जाना ही नहीं हो रहा था। तो अभी जाना ही पड़ेगा क्योंकि काफ़ी सारा सामान घर में एक्स्ट्रा है, तो मैं चाह रही हूँ कि सब चीज़ें जो फालतू हैं वो डोनेट कर दूँ ताकि घर में थोड़ी सी स्पेस बने और मैं आराम से फिर रेनोवेट भी कर सकूँ। यहाँ पे लंच भी ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। सभी को ही आज डिफरेंट खाना था। मैंने वैसे चिकन बोनलेस बनाया था, उसमें थोड़ी सी शिमला मिर्च ऐड की थी फ्लेवर के लिए। तो हस्बैंड को फ़िश खानी थी, उनके लिए फ़िश बनाई और आयतल और अली के लिए मैंने अलग से आलू बना लिए थे क्योंकि इस तरह की चीज़ें ना इतने शौक़ से नहीं खाते। तो फिर साथ में थोड़े आलू इनके लिए बना लेती हूँ, बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो फिर ये कि ये लोग फुल होके खा लेते हैं। तो लंच के बाद मैंने सारे बर्तन वगैरह वॉश किए, फिर ये मसाले वगैरह सारे रिफ़िल करने थे, मैंने सोचा ये काम भी कर लेते हैं क्योंकि आपको पता ही है कि मैं घर पे खुद ही रोस्ट करके ग्राइंड करती हूँ मसाले, तो वो ख़त्म हो गए थे और मुझे चाहिए थे कल के लिए, तो इसीलिए मैंने सोचा कि ये काम भी आज कर ही लेते हैं। अच्छा, ये जो स्पाइस कंटेनर है ना, इसके बारे में अक्सर आप लोग पूछते हैं कि ये कहाँ से लिया, तो ये मेरी फ्रेंड लाहौर से लाई थी आज से काफ़ी साल पहले और ये ऑर्गेनाइज़र था, इसमें कुछ भी रख सकते हैं, तो मैंने सोचा इसमें मैं सारे जो स्पाइसेस हैं वो सेपरेट करके रख लेती हूँ। तो सब मसाले ग्राइंड करने के बाद मैंने थोड़ा सा रेस्ट किया, आप लोगों के मैसेजेस देखे जो कि आप इतने प्यार से मुझे करते हैं और रिप्लाई भी किया मैंने, लेकिन आजकल क्योंकि थोड़ी सी बिज़ी हूँ तो ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रही हूँ, इसलिए अभी भी तीन चार दिन के मैसेजेस जो है ना वो पेंडिंग है। लेकिन जैसे जैसे टाइम मिलता है मैं रिप्लाई ज़रूर करती हूँ, लेट हो जाता है कभी, लेकिन ज़रूर मैं रीड भी करती हूँ, रिप्लाई भी करती हूँ। खैर, मैसेजेस देखने के बाद बच्चों का फ्रूट टाइम हो गया था तो उनको फ्रूट्स कट करके दिए। और यहाँ पे अभी मैं ये अपना पार्सल देख रही थी, मैंने दो दिन पहले वॉलमार्ट से ऑर्डर किया था तो डिलीवर हो गया था, लेकिन इसे देखने का भी टाइम नहीं मिल रहा था मुझे, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर लेती हूँ, फिर बाद में आप लोग पूछते हैं कि ये चीज़ कहाँ से ली थी और मुझे भी अक्सर भूल जाता है कि मैंने कौन सी चीज़ कहाँ से ली थी, तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि जो चीज़ जब मैं बाय करूँ तभी मैं आपको साथ ही दिखा दूँ। और मुझे बहुत वियर्ड लग रहा था जब मैं एडिट कर रही थी वीडियो कि मैं इस तरह से बग़ैर बोले जो आपको चीज़ें दिखाती हूँ, तो इसके पीछे भी एक रीज़न है जो कि आपको वीडियो के बिल्कुल लास्ट में पता चलेगी। अक्सर मुझे मैसेजेस भी आते हैं कि आप वॉइस ओवर कम किया करें और वीडियो बनाते हुए जो बात करती हैं वो आप ऐड किया करें, तो आ, कोशिश तो करती हूँ लेकिन कभी-कभी पॉसिबल नहीं होता, तो अभी कुछ दिन ऐसे ही चलेगा और फिर इंशाल्लाह बहुत चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। अच्छा, ये वाले ग्लव्स मैं जब भी यूज़ करती हूँ वीडियो में तो मुझे कमेंट्स आते हैं कि इसका नाम बताएं, तो इन्हें एग्जामिनेशन ग्लव्स कहते हैं और ये मल्टीपर्पज़ है, आप किसी भी चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसलिए यूज़ करती हूँ क्योंकि मुझे एक्जिमा का प्रॉब्लम है हाथों पे, तो कोई भी मिर्च मसाले वाला काम करूँ या फिर मीट क्लीन करूँ, इवन के फ्रूट्स भी कुछ इस तरह के होते हैं कि उन्हें कट करूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है हाथों पे, इसलिए मैं यूज़ करती हूँ। मैंने एक बार आपको ड्राई शैम्पू के बारे में बताया था, तो ये बटिस्टे का है जो कि मैं यूज़ करती हूँ और ये अफोर्डेबल भी है और बेस्ट है, तो ये आपने अगर लेना हो तो ज़रूर लें। अच्छा, यहाँ पे ये वैक्स स्ट्रिप्स हैं जो कि फ़ेस के लिए हैं और जब भी मैं यूज़ करूँगी ना तो आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि काफ़ी लोगों ने मुझे कहा था कि आप फेशियल वैक्स कैसे करती हैं। तो यहाँ पे मुझे यही वैक्स ही सूट करती है। मैंने एक दो और भी ट्राई की थी लेकिन मुझे अच्छी नहीं लगी, तो ये वाला ब्रांड मुझे सूट करता है और यही मैं लेती हूँ हमेशा। ये वाटरप्रूफ मस्कारा मैंने ऑर्डर किया था जो कि फ़र्स्ट टाइम लिया मैंने, तो इसका रिव्यू भी मैं दो चार बार यूज़ करने के बाद दूँगी। और इसके अलावा ये स्ट्रॉज़ हैं मोटे वाले, ये भी बहुत काम की चीज़ है, मैं आपको इसके कुछ ट्रिक्स बताऊंगी बाद में। अच्छा जी, ये सब करने के बाद मैंने कपड़े चेंज किए और फिर मैं आ गई थी वॉशरूम में, क्योंकि मुझे यहाँ पे ये कैबिनेट जो है इसको रीऑर्गेनाइज़ करना था, थोड़ा सा क्लीन करना था। इतनी एक्स्ट्रा चीज़ें जो हमने रखी होती हैं वो सब निकालनी थी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम यूज़ नहीं करते तो एक्सपायर हो जाती हैं। तो पहले मैंने शलवार कमीज़ पहनी हुई थी जो कि थी तो मेरी नहीं, लेकिन मैंने सोचा कि घर में पहन ही लेती हूँ क्योंकि बाहर तो कोई आना जाना होता नहीं है, तो ऐसे ही रखे हुए कपड़े अच्छा है कि मैं घर पे ही पहन लूँ। मेरे पास मोस्टली पाकिस्तानी ड्रेसेस ना थोड़े फैंसी हैं तो इतने कंफर्टेबल नहीं होते, इसलिए मैं नहीं पहनती, वरना मुझे अच्छा लगता है कि मैं घर पे शलवार कमीज़ पहनूँ। तो अभी मैंने पाकिस्तान से मंगवानी है कुछ शलवार कमीज़ें, तो इंशाल्लाह जब वो आ जाएंगी तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी। बल्कि मुझे आपसे कहना था कि अगर किसी को डीएचएल के अलावा कोई और सर्विस पता है जिससे पाकिस्तान से अमेरिका आप चीज़ें भेज सकें तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि मुझे काफ़ी कुछ मंगवाना है पाकिस्तान से। अच्छा जी, आपसे बातें करते करते मेरी कैबिनेट तो क्लीन हो गई है, लेकिन डिनर जो है ना वो थोड़ा लेट हो गया था। और क्यों लेट हुआ था ये भी मैं आपको बताती हूँ कि क्या ब्लंडर किया था मैंने। तो वैसे भी आपको पता है शाम का टाइम इतनी तेज़ी से गुजर जाता है कि पता ही नहीं चलता। तो बच्चों को मैं ऑलमोस्ट एट ओ क्लॉक जो है ना दे देती हूँ डिनर, लेकिन आ, कल जो है ना मुझे कोई नौ बज गए थे, वो इसलिए <laughs> क्योंकि पहले तो मैं कैबिनेट क्लीन करी थी तो मुझे टाइम का पता ही नहीं चला, और जब मैं किचन में गई और मैंने बच्चों का डिनर जल्दी से रेडी करके मैंने उसे ओवन में रखना था पाँच मिनट के लिए, तो ओवन में मैंने हमेशा कोई दो चार चीज़ें ना रखी ही होती हैं पहले से, तो मैं जल्दी में निकाल रही थी चीज़ें और ये सारा ऑयल जो था वो स्पिल हो गया। ये तो शुक्र है कि नीचे फॉयल पेपर था तो थोड़ी सी बचत होगी, लेकिन फिर भी अच्छा खासा टाइम लग गया था उसे क्लीन करने में। तो खैर मैंने एयर फ्रायर में ही रख के ना उसे पाँच मिनट के लिए हीट दे दी थी और बच्चों को डिनर करा दिया था। डिनर में मैंने बच्चों को चिकन चीज़ बर्गर बना के दिए थे, जिसके लिए चिकन जो है ना मैंने पहले से ही मैरिनेट किया हुआ था।
अच्छा, अभी मैं आपको किसी से मिलवाने वाली हूँ और उनसे मिलने के बाद ना आपने एक काम करना है, उनकी एज गेस करनी है और कमेंट सेक्शन में बताना है। देखते हैं कि कौन सही गेस करता है।
हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। I am Tabassum. Basically मेरा ताल्लुक़ पेशावर पाकिस्तान से है, लेकिन पिछले छः साल से uh, मैं अपनी फैमिली के साथ यूएसए में रह रही हूँ और आज मैं यहाँ पर अपनी फ्रेंड उरूज के चैनल के थ्रू uh, अपने ही चैनल का प्रमोशन करने आई हूँ। तो व्लॉग्स करने के बारे में आ, मैंने क्यों सोचा, क्योंकि अमेरिका में हमारी फैमिली और फ्रेंड्स नहीं होते, तो मैंने सोचा कि सब्सक्राइबर के through I will get a family. और आ, मेरे चैनल का नाम है तबस्सुम रहमान व्लॉग्स यूएसए। मेरे चैनल पर आपको डेली रूटीन से लेकर ब्यूटी टिप्स, होम डेकोर और उसके अलावा the new places I will go I will share. So मेरे चैनल पर आएँ, उसका विज़िट करें, उसको सब्सक्राइब करें uh, और मुझे सपोर्ट करें। And in the end, I have no words how I say thank you to my friend Urooj. Uh, she giving me opportunity to promote my channel here, and she always uh, appreciate and encourage my work. Uh, seriously, having a friend like Urooj is a gift of Allah. Thank you. Stay connected. Allah Hafiz.
I hope कि आज का व्लॉग आपने एंजॉय किया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से कर दें। आपसे मिलूंगी मैं बहुत जल्द नए व्लॉग में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।